हेलो दोस्तों आपके अपनी यूटूब चैनल ब्यस्टी प्लेट फाम पर आप लोग काई बार फिर से मोस्ट वेलकम है तो आज का क्लासे जो है वे ब्यस्टी फर्स्ट यर फर्स समस्टर इस्टूडेंटों के लिए है जो कि उनके सब्जेक्ट बॉट्मी से रिलेटेड य पिखे उसमें एगरिकस बहें डिसकस करने व यहीं तो एगरिकस जो है वे जर्णरली फंगी होतके इगरिकस जो है वे फंजाई होता है और एगरिकस को हम कामनली भासा Bluetooth को मसρού में नाम से भी जानते हैं तो मस्रूम आप लोगों आ बहुत अच्छी तरह से जानते होंगे क् वेल्ट के मसरूम की ज्यादातर सबजियां बहुत ही प्रचली है तो जो अग्रिकस है ये बॉट क्ल नेम है और कामनली नेम में हम मसरूम के नाम से भी जानते है आज का मेंट टीड अपिक या फिर कि वह किस class का है किस family का है किस order का है तो आइए सबसे पहले हम के हम systematic position को देखते हैं तो systematic position में जो एग्रिकस है वह kingdom my quota का है division you my quota subdivision beside you my quotina class hemnomasties order agriculture family agriculture तो यह देख लिए आम दद सिस्टेमाटिक position अगर आप यह जो आज का topic यह exam of you से most important topic है क्योंकि यह बहुत बार question में paper में पूछने जाने वाला topic है तो अगर यह आपके question paper में पूछा गया तो आप सबसे पहले life cycle को represent करने से पहले जो भी पूछा गया मालिज अगर एग्रिकस ही आपके question में पूछा गया तो सबसे पहले आप उनके systematic position को represent करेंगे क्योंकि systematic position ही उनके जो life cycle में सबसे most important उनका systematic position ही है क्योंकि systematic position उनके class, order, family हर एक चीज को represent कर देता है तो इसलिए अगर question paper में पूछा गया एग्रिकस तो आप सबसे पहले उनके systematic position को ही represent करेंगे तो अब देख लिया हमने systematic position अब हम इनके कुछ body structure को देखेंगे कि इनका body structure कैसा है, इनका body किन part में divide है तो आईए हम देखते हैं कि सबसे पहले occurrence पर कि ये कहां कहां पर पाए जाते हैं अकर dead and taking leaves, wood and rainy season ये ज़्यादा तर सड़े गले स्थानों पर लकडियों फियर या फिर जहां पर सड़े गले हों पदार वहां पर ये ज़्यादा तर पाए जाते हैं और साथ ही साथ ये वर्षाद के मौसम में भी ज़्यादा तर पाए जाते हैं तो ये देखा मने occurrence और एक बात और कि इंडिया में इनकी जो 17 species present है और उन 17 species में जैसे कि कुकुरमुत्ता कुम्भ ये हो गया कुकुरमुत्ता तो आप लोगे ने बहुत ज़्यादा देखा होगा क्योंकि ये बर्षाद के सीजनों में बहुत ज़्यादा ग्रो करता है तो बर्षाद के सीजन में जो कुकुरमुत्ता है वे बहुत आसानी से ही दिख जाता है तो यह जो कुकुर मत्ता है यह भी एग्रिकस का ही species है और इंडिया में केवल 17 species ही इसके present है और यहाँ पर हमने एक figure भी mention किया है एग्रिकस का तो यह देखिए एग्रिकस का figure है आप लोगों ने इसको पहले देखा ही होगा लेकिन मैंने इसमें एक और अपने से एक figure को mention कर दिया है कि जो student इस एग्रिकस को या फिर न देखे हो आज उसको देखकर भली भाती समझ ले तो यह देख लिया आपने एग्रिकस का figure भी और य यह अगर यह ज्यादा तर सड़े गले स्थानों पर या फिर उनके उपर और most important बात यह है कि यह रहा है इनका आकरेंस अब हम इनके body structure पर discuss करेंगे कि इनका body structure क्या है तो body structure तो आपने पहले ही देखा कि एग्रिकस का जो यह देखिए figure यहीं एग्रिकस है और यहीं इनका body structure है तो अब हम इनके structure पर discuss करेंगे कि इनका structure कि इनकी इनकी पार्ट में divide है तो इनका structure है वे बेजिटेटिव मैसिलियम और fruiting body जिसे हम बेजिटेटियो कार्प के नाम से भी जानते हैं टू पार्ट में जरनली डिवाइड है बेजिटेटिव मैसिलियम और दूसरा fruiting body तो आए हम अब बेजिटेटिव मैसिलियम पर discuss करते हैं इसको प्राइमरी मैसिलियम के नाम से भी हम जानते हैं तो जो प्राइमरी मैसिलियम है वे मोनो कर्वाटिक होते हैं मतलब कि यह केवल एक ही कोशिकां को पॉसेस किये होते हैं तो आईए अब इसको figure के धुरू समझ लीजिए इसमें देखिए जो पहला figure mention किया गया है इसमें देखिए कि केवल और एक बात और जो यह horizontal line आपको दिख रही है इसको हम septa बोलते हैं तो यहाँ पर यह mention किया गया है कि प्राइमरी मैसिलियम इस septa एंड मोनो कर्वाटिक तो septa का औरत यहीं होता है कि जो देखिए horizontal line यहाँ पर present है इसको हम septa बोलते हैं क्योंकि देखिए प्रतेक सेल के बाद एक septa present है horizontal line की तरह इसी को हम septa बोलते हैं तो यहाँ पर यह जिकर भी किया गया है कि यह monokarotik होते हैं तो आईए देखते हैं कि यह monokarotik कैसे होते हैं तो यहाँ पर आप figure में देखिए कि प्रतेक सेप्टा के बिच के वल एक ही सेल प्रजेंट हैं तो यह कहीं सेल जब प्रजेंट होते हैं तो आप जनली आप जानते ही हैं कि उसे हम monokarotik बोलते हैं तो इसी लिए हम इसे septa primary mycerium septa and monokarotik बोलते हैं क्योंकि देखिए यहाँ बर दो सेप्टाक बिच के वल एक ही सेल प्रजेंट है जब यहीं दो सेप्टाक भी दो प्रजेंट दो सेल प्रजेंट हो जाएंगे तो उसे हम डाइकरोटिक mycelium या फिर डाइकरोटिक हाइपा के नाम से जानते हैं जो कि इस फिगर में देखिए पहले इंफिगर में जो दूसरा वाला फिगर है इसमें यहीं हम दूसरे इसकी स्ट्रेक्चर पे फ्रूटिंग बाडी बाडी पर डिसकस करेंगे तो फ्रूटिंग बाडी को जरली बस्वाइकरılar के नाम से भी जानते हैं तो अब देखिए आप दूसरे फिगर बे यह जो पूरा फिगर है इसी को ही हम फ्रूटिंग बाडी के नाम से जानते हैं या फिर बिसीडियो कार तो जो यह फ्रूटिंग बाडी है वे जनरली टू पाट्स में डिवाइड होता है जो टीप पर प्रेजेंट होता है उसे हम बोलते हैं और जो टीप से नीचे मतलब की नीचे की तरफ प्रेजेंट होता है यह वाले फिगर इसको हम स्टीप बोलते हैं और यह जो टीप वाला और स्टीप के बीच में यह जो प्रेजेंट है जिससे यह अटेस्ट है पाइलस उसे हम वेलम के नाम से जानते हैं तो यह यहीं figure इसका fruiting body figure कहलाएगा तो हमने इसके structure पे भी बात कर लिया तो अब हम आएंगे एक most important topic पे तो यह topic भी इसी से related है कि formation of dichoretic hyper by clamp connection कि clamp connection द्वारा dichoretic hyper का कैसे formation होता है यह बहुत ही most important है exam of use कियों कि यह short question में बहुत बार पूछे जाना वाला question है कि explain कीजिए कि formation of dichoretic hyper by clamp connection यह short question में बहुत बार पूछे जाना वाला question है तो आईए देखते हैं कि clamp connection द्वारा dichoretic hyper का formation कैसे होता है हमने आपको पहले ही बता दिया कि dichoretic hyper क्या होता है जब 2 septa के बीच 2 cell present होते हैं तो उसे dichoretic hyper हम बोलते हैं तो आईए देखते हैं कि clamp connection द्वारा dichoretic hyper का formation कैसे होता है तो सबसे पहले इसमें monocorotic hyper present होते हैं monocorotic hyper का मतलब कि जब 2 septa के बीच के वाल एक ही cell present हो तो उसे monocorotic hyper बोलेंगे या फिर monocorotic myceleum बोलेंगे तो ये जो dichoretic myceleum या फिर hyper का formation है ये monocorotic hyper से ही होता है तो इसमें सबसे पहले ये वाले figure को देखिए इसमें सबसे पहले हम monocorotic hyper को लेंगे दो monocorotic hyper को लेंगे इनके बीच differentiate करने के लिए हम इसे positive hyper और negative hyper से represent करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर दो hyper ले लिया positive hyper एक negative hyper और दोनो hyper monocorotic hyper हैं तो अब इसमें देखिए बी वाले figure में जब ये hyper एक दूसरे से attest हुए तो इनका जो sale था वे एक दूसरे से और closely आ गया अब जैसे c वाले figure में जाएंगे तो इनका जो अब sale होए थोड़ा सा दूर हो गया मतलब कि जो दोनो hyper के positive hyper और negative hyper का जो sale था वे सबसे पहले closely आया और closely बात थोड़ा से दूर हो गया अब और next process में क्या हुआ कि और दूर हो गया और next process में क्या हुआ कि जो sale है इनकी लंबाई में थोड़ा सा increase हुआ लंबाई में increase हुआ और next process में क्या हुआ कि लंबाई में जब increase हुआ तो ये जो एक sale था वे दो sale में divide हो गया यह वाले फिगर में आप देखिए जो एक सेल था हुए दो सेल में डिवाइड हो गया मतलब कि जहां यहां पर तो दो सेल पहले closely हुए थे फिर एक दूसरे से दूर हुए और फिर दोनों सेल ही लंबाई में increase हुए increase होकर दोनों सेल में डिवाइड हुए मतलब कि फोर सेल का फारमेशन कर लिया और फोर सेल का फारमेशन होने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस में इनके बीच एक सेब्टा का फर्मेशन हुआ तो अब लास्ट वाले फिगर में आप देखे यच वाले फिगर में कि क्या होता है कि जो सेब्टा का फर्मेशन हुआ तो सेब्टा के बीच दो सेल परजेंट हैं तो इसलिए हम इनको Dicarotic Hyper के नाम से जानते हैं तो यह रहा जो यह पूरा process है इसी को हम Clamp Connection के नाम से जानते हैं और यह बहुत most important topic है आप यह जानेंगे कि यह आपके इजामा प्यूँ से most important topic है तो यह देख लिए हमने Clamp Connection को भी अब हम देखेंगे इनके reproduction पे किनका जो reproduction है वे किस type का होता है तो सबसे पहले हम इनके visitative reproduction पे बात करेंगे किनके visitative reproduction कितने types के होते हैं तो आइए सबसे पहले यहाँ पर दो ही types को mention किया गया है जनरली यह दो types से ही अपना visitative reproduction को show करते हैं तो आईए हम डिसकस करते हैं पहले बेजिटेटिव रिप्रोड़क्शन या फिर एसेक्स्वली रिप्रोड़क्शन को इटीज मोस्टली प्रोपेगेटेड बाई बेजिटेटिव मेठद वैर डायकरोटिक माइसिलियम डेबलेप्ट स्वान अभी जो डायकरोटिक माइसिलियम का फार्मेसन हुआ जिसमें हमने बताया कि जब दो सेप्टा के बिच दो सेल परजेंट होते हैं उसे ही डायकरोटिक माइसिलियम या फिर डायकरोटिक हाईपा के नाम से हम जानते हैं तो पहले वाले जो टाइप से बेजिटेटिव रिप्रुडक्शन का उसमें यहीं डिसकस किया गया या फिर यहीं मेंचन किया गया है कि जो डाइकरोटिक मैसिलियम है YouTube क्रता है स्वान को मतलब की मश्रूम के सीट को स्वान मतलबra के समान मश्रूम के सीट को डेबलेट करता है the mass of swan divided artificially into small block that are growing soil with organic manner to obtain a fruit body अब यह जो dickerotic mycelium था वे मश्रूम के सीट को डेबलेट करेगा तो मश्रूम के सीट का जब डेबलेट हो जाएगा तो उसका जो mass है वे artificially रूप से divide होगा और यह soil में grow करेंगे और soil में जब यह grow कर लेंगे मतलब कि इनका जब mature हो जाएंगे पूरी तरह से और under favorable condition आएगा तो यह एक fruiting body में convert या फिर grow कर लेंगे तो इससे एक नए प्रकार का fruiting body का formation हो जाएगा तो यह रहा पहले types का visitative reproduction अब हम बात करेंगे दूसरे types का visitative reproduction किस प्रकार होता है तो जो दूसरे types का visitative reproduction है उस पे हम अब discuss करेंगे तो it is not common method of propagation in agriculture में it takes place by clamidospore यह जो visitative reproduction है जो दूसरे types का visitative reproduction है where most important है आपके exam of view से क्योंकि यह पूछता है कि बताइए कि question में आपको ऐसे ही पूछेगा कि बताइए कि जो एगरिकस फंगी है उसमें clamidospore द्वारा visitative reproduction को बताइए कि कैसे होता है तो इसी पर हम discuss कर रहे है कि clamidospore पे ही तो जो दूसरे types का visitative reproduction है where it takes place by clamidospore तो हमने जो secondary mycelium बता जिसमें कि दो septic भी दो सिल प्रेजेंट होते है उसी को ही तो dichorotic mycelium और dichorotic hyper बोलते है या फिर secondary mycelium तो secondary mycelium के terminal पे ही clamidospore developed होगा और developed होने के बाद दे germinate to produced dichorotic mycelium और यह फिर से एक dichorotic mycelium के रूप में developed हो जाएगा जिससे की एक नई fruiting body का formation हो जाएगा तो आज के classes में बस इतना ही क्योंकि आज का जो classes है वे ज़्यादा लंबान हो पाए मतलब कि ज़्यादा समय न उसमें लग पाए जिससे की आप लोगों को ज़्यादा उबनसी न लगे तो इसका जो next part है मतलब कि इसका जो एगरिकस फंगी है उसका जो second part उसमें हम इनके sexually reproduction पे हम discuss करेंगे क्योंकि आज का जो classes है उसमें हमने systematic position उनका प्यवियर अक्रेंस बेजिटेटियर रिप्रोडक्शन इन सभी पर हमने detail से discuss कर लिया है तो जो इसका next part है मतलब कि जो next classes हम attend कराएंगे उस पे जो एगरिकस फंगी है उसके sexually reproduction पर generally हम लोग discuss करेंगे तो जो हम तो और जो इस्टूडेंटों के लिए हम बता दिना चाहते हैं कि जो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले हैं जिससे की और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले हमारे चैनल के जो भी अपडेट आते रहे हुआ आप तक आसानी से पहुशते रहे हैं तो यहां पर और मैं एक बात और बताना चाहता हूं कि जो फर्स सेमस्टर इस्टुडेंटों के लिए subject unit 3rd था उसमें मैंने कई topics पर detail में class को attend कराए हैं अगर आप उस class को attend नहीं किये हैं तो आप चैनल के playlist पर जाकर उस class को आसानी से attend कर सकते हैं तो आज की classes बस इतना ही मिलते हैं next topic में next video के साथ और उस जो lecture है next उसमें हम एगरिकर्स के sexual reproduction पर ही discuss करेंगे तो आज की classes में बस इतना ही मिलते हैं next lecture में next topic के साथ तब तक के लिए धन्यवाद